हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेक्सचरिंग के बारे में बताऊंगा कि टेक्सचर को कैसे एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए आपने किसी एक कैरेक्टर को शेडिंग कर लिया, शेडिंग network जो है उसको अरेंज कर लिया, और उसके बाद वही सेम shader network हमें दूसरे कैरेक्टर में चाहिए, या उसी कैरेक्टर में कुछ चेंजेस हो गए या कुछ कंडीशन होते हैं कि हमें उसी कैरेक्टर पे वो shader network चाहिए जो हमारा पुराने वाले पे हमने शेडिंग network कर रखा है, जो पूरा शेडर सप्लाई कर रखा है, टेक्सचर्स और शेडर्स की वैल्यू सेट कर रखी है, तो हमें वही सेम शेडर्स चाहिए। तो किस तरीके से उसको हम लोग दूसरे फाइल पे या कह सकते हैं दूसरे कैरेक्टर पे हमें ले जाना है, तो उसको किस तरीके से पूरा shader network को हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे, वो आपको टिप्स मैं इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग हाइपरशेड को खोल लेंगे। तो ये देखिए मेरा एक कैरेक्टर है, टेक्सचर्स कर रखा है, बट इसको मुझे दूसरे फाइल पे ले जाना है, तो इसको किस तरीके से दूसरे कैरेक्टर पे हमें अप्लाई करना है ले जाके, तो किस तरीके से करेंगे। तो पहले हाइपरशेड ओपन करेंगे, उस network को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे देखिए ये एक्सपोर्ट का ऑप्शन है। तो हम क्या करेंगे, इस शेडर को सेलेक्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करेंगे और इसको देखिए एक लोकेशन दे देंगे हम लोग। तो मैं लोकेशन दे देता हूँ और लोकेशन दे के इसको सेव कर देता हूँ। ठीक है, हमें जितने भी शेडर्स एक्सपोर्ट करने हैं इसी तरह से हम लोग सेलेक्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करते जाएंगे। तो ये मेरा एक्सपोर्ट हो गया। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, दूसरे फाइल में मैं इसको इसी शेडर को इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे दिया हुआ है इंपोर्ट ऑप्शन, तो मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। ठीक है, हाइपरशेड में इसको इंपोर्ट कर लिया और सेलेक्ट करके मैंने इस कैरेक्टर के ऊपर असाइन कर दिया। तो ये देखिए जो मेरा प्रीवियस वाला था वो इसी तरीके का शेडर था और अभी मेरा करंट का जो सीन है उस तरीके का है। तो इस तरीके से हम shader network को एक्सपोर्ट करते हैं और इंपोर्ट करते हैं। सो दोस्तों ये एक बहुत ही ट्रिकी कमांड होता है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करने का, जो हम लोग शेडिंग के ड्यूरिंग अगर कुछ कैरेक्टर में चेंजेस हो गया, क्यों हम लोग ऐसे करते हैं। मान लीजिए एक ही तरीके के हमारे दो कैरेक्टर हैं, अब दोनों के टेक्सचर्स अलग-अलग हैं, बट शेडर एक ही तरीके का हमने यूज किया है, बस टेक्सचर्स अलग हैं। वैल्यू हमने एक शेडर में सेम रख दिया, एक कैरेक्टर को हमने पूरा सेट कर लिया, शेडिंग हो गई। अब उसके बाद सेम ही शेडर्स हमारे दूसरे वाले कैरेक्टर पे भी लगना है, तो सेम हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे और इंपोर्ट कर लेंगे, बस हम लोग टेक्सचर्स अलग-अलग कर लेंगे, जो उस दूसरे कैरेक्टर पर टेक्सचर्स आएगा टेक्सचर्स अप्लाई कर लेंगे, शेडिंग वैल्यू हमें मिल जाती है। इन सब टिप्स के लिए ये मेथड यूज़ करते हैं। सो thank you दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।